लड़का पांच लाख रुपए कमाता है बहुत अच्छा रिष्टा है साब आप लेकर आए हैं तो अच्छा ही होगा ना आप तो ज्यादा ही तारिफ कर रहे हैं वो देखिए लड़की भी आ गई क्यासी लगी यह मुझे बहुत पसंद तुम को नहीं समझी तुम बताओ बेटा मुझे तो बहुत पसंद है यह तो बहुत अच्छी बात है आप लड़की से बात करना चाहते हैं जी नहीं मुझे बात करनी है यह कुन है मेरा बेटा अच्छा शादी तो लड़की करेगी ना वह बात करे तो बहतर है क्यों नहीं मुझे बात करनी है किसलिए दी की पसंद मुझे अच्छे से पता है तो दीदी बात नहीं करेगी तुमारी बात दीदी ऐसे ही मान जाएगी मुझे भी बात करनी है तो मां का नाम दुर्गा देवी डेटाफ वर्त मां का डेट वर्थ 15 मार्ट 1936 पापा का नाम पुर्शोत्तम अधर वर्थ 18ии इसने डेल पवर्त गहल फूर्णड में ब्श करारेंगा पानशायं जी में फिर ये सका यह तुम्हारी marriage anniversary तुम्हारा birthday बिना भूले तुम्हें विश्च करेगा दिखो बात यह है दोस्त के लड़कियों को property से फर्क नहीं पड़ता पर लड़का marriage anniversary भूल जाए या बद्य भूल जाए तो उन्हें दुख होता है इसलिए confirm कर रहा था अच्छा तो मेरी दीदी पसं नो compromise आपके भाईया ने पूरी पिक्चर दिखा दि मुझे क्या objection होगा तो मुझे भी कोई objection नहीं है देख भाई तुझे अंदाजा भी नहीं कि मैं अपनी बहन से कितना प्यार करता हूँ बहुत प्यार से पाला है उसकी आखों में कभी आंसु नहीं देख सकता मेरी बहन मेरी चान है अगर ऐसा हुआ कि तुमने शादी के बाद मेरी बहन को तंग करने की कोशिश की तो फिर अरे हमें चान जो यह के सादी बहुत सारी एंसा चाने बताइ से जानता हूं कितना पसा बाताई है कि इस इसमें सोच्ने की क्या बात है दै्ट मेरे नाम से उसे भीया देख एर लेकिन वो फ्लाइट अपने लिए खरिदा है माँ दीदी पहले है फ्लैट का क्या है बाद में खरीद लेंगे तीन-चार दिन में मुझे जॉब मिल जाएगी ठेर सारे पैसे कमाऊँगा और फिर एक बड़ा सा फ्लैट ले लूँगा जाद मुझे ठाहिए तो मुझे ये पैसे चाहिए और अपना हिसा चाहिए तो मुझे मैरा चाहिए तु अअजय है वह तो इन ओर करोड कोरोद सुन जहरी है लुग साधी करकर भगई है इसे हुरी जैदाती पहले पहघ रहे हैं बहुत ही अच्छी रंगोली बनाई है नमस्ते आंटी नमस्ते बेटी पहले कभी नहीं देखा हम यहाँ नए नए रहने आए है तुमने जो रंगोली बनाई है बहुत है सुन्दर है धांक्स आंटी चलती हूँ मैं हाँ दिदी कॉफी दो ना आंटी अरे बेटी सत्यनारैन भगवान के घर में पूजा हुई थी उसका प्रसाद लाई हूँ अच्छा अच्छा दिदी कॉफी मेरा बेटा है ना उसे उठते ही गर्मा गरम कॉफी चाहिए तुम पियोगे कॉफी नहीं नहीं आंटी कॉफी लाओ न अधी बेटी जल्दी सबने भाई को कॉफी दे दे मा आज आप दे दू ना मैं दे दू अरे उठते ही उसे तेरी शकल देखने की आदत है मेरी नहीं मा प्लीज आज के दिन आप दे दू ना कॉफी मेरी बेटी है ना वो मुझसे बहुत प्यार करती है कूकर की सीठी बज रही है मैं अब ही आती हूँ अरे दिदी कॉफी लाओ ना बेटी अगर बुरा ना मानो तो मेरे बेटे को यह कॉफी दे कर आओगी क्या है कि मैं सबजी बना रही हूँ वो कहीं जलना जाए इसलिए ठीक है आंटी देकर आओ बेटी कमरा उधर है यहां से जाओ कॉफी तुम करो नहीं नहीं तुम्हारे पडोसन बनी हूँ मेरे घर में क्यों आयों कॉफी देने के लिए आया हूँ सुबह सुबहारी माने कहा ता इसलिए ठीक है लाओ पशे सर्पे क्या है नारील वाला हेलमेट है तुम्हारा नाम क्या है मैं चलती हूं नौम बताया बिना चली कि कितनी बार गुमने आ देदी 108 बार प्यार दुखने लग जाएगा कोई बात नहीं घर में बाम है उसे लगा लेना ठीक हो जाएगा चक्कर आने लगेंगे आंखें बंद करके गुम और चक्कर नहीं आएगा क्यों अपने प्यारी देदी के लिए ये आतम इतना भी नहीं कर सकते हो नहीं कर सकता चलो घूमना शुरू करो नहीं करूंगा ठीक है ठीक है जा तो रहा और तुछे भी साथ बार उपर नीचो तरवाओंगा वो बात में देखेंगे पहले तुम घूमना शुरू करो ये अब 108 भार घूमना पड़ेगा क्यों रुक है कौन है यह वो जो सुबह सुबह कॉफी देने यह यह वो यह है सुबह सुबह यही घर आई थी ना इसकी वज़े से आज माने मुझे बहुत डार्ट लगाई देखो जरा कैसे पुजा कर रही है देखो वह हमारी तरह टाइम पास के लिए पूजा नहीं कर रही है दिल से पूजा कर रही है देखो इसकी पूजा भक्ती मुझे लगता है यह बहुत संसकारी लड़की है इसले तो मैं इसे लड़की से शादी कर लो मुझे भी आइडिया अच्छा लगा भाई तो ठीक ह अपना नाम नहीं बताओंगी अगर नहीं बताओंगी तुम्हारा नाम यही रगदूंगा नाम तो बता दो मैं अपना नाम नहीं बताओंगी मैंने पूछा भी नहीं में तुम्हारा नाम रख दिया है लेना देना यही काफी यह क्या बात हुए मुझे बुला रहे हो और कह रहे हो कि मुझे से नहीं कर पाऊगी है इतनी बड़े-बड़े सवाल मत प्या करो तो तुम परदाश्त आफिस जाकर योन किया बात है इसके बात आफिस क। चाहिए यह क्या करते मतलब मैं आवा रहा है चाहि चोंट को पुछ लेती हूँ आपको कोई जौब नहीं मिल nav बस बहुत हो गया, पाल तु सवाल मत करो, खुद से प्यार हो, तो ऐसे सवाल मत करना, अब एक काम करो, तुम मेरे सवाल का जवाब दो, ये बताओ, तुम्हारा रेलेशन्शिप स्टेटिस क्या है, मेरा बॉइफरेंड है, तो उसे छोड़ दो, मैं मजाग करो, तो कहते हो क तुम मुझे मारोगे, मैंने कहा मेरा बॉइफरेंड है, तो कहते हो छोड़ दो, तुम क्या लड़कियों से ऐसे ही बाते करते हो, मैं तो ऐसी बाते करता हूँ, तुम्हें पसंद भयाना हो, मेरे यही आदत है, तुम्हें सहना पड़ेगा, क्यों, मैं क्यों साहूंगी, क छोदान तुम्हे है सिर्फ मेरे लिे क्लोन नमबर र हरे मैं नहीं दोगी जब भूनने वाला प्थ शुम bén लोगे उसे दे दे मना नहीं करना च bon तुम में यहां जॉइन दूंन किया है जॉब फिक मेरा पहला दिन है यह ऐठ वन तुम हमें यहां बोल नहीं सकते जो मन में यहां कर नहीं भुल के गार नहीं मेरी बात तो यह चुप-चप मेरे साथ तुम वहां क्यों खड़ियों अंदर आओ वो कल्मा ने प्रशाद का बरतन दिया था वो मां वो पड़ोस वाली प्रशाद का बरतन लेने आई है वो ले आएंगी तुम आओ बैट जाओ अच्छा तुमने मेरे भाई के आफिस में जॉइनिंग किया है नहीं तुम्हारे कांदे हनी में बूंडे जैसा लगता है लकिन है बहुत भोला-बाला हुआ पता है मुझे ही बहुत भोला-बाला और इतना भोला-बाला है कि सामने दीदी बढ़ी है फिर वी उनके सामने लड़की को बिंदाश होंके आख मार रहा है सच मैं क्यों तुने आख वाली कि अगर आप देर कर देती तो मैं पागल हो जाती है मैं चलती हूं अच्छा ऐसा अरे ऐसा कुछ नहीं है ठीक है बहें जी लक्षमी इंगेजमेंट फिक्स कर दी ऐसा क्या यह तो बहुत खुशी की बात है आने वादे गुरुवार्ट वालेशन पैसे है नहीं बेटी चाहो त से खरीज लो पीटाजी अग्रेडिट कार्ट की लिमिट खतम हो चुकिए बैटी चाहो तो डेविट कार्ड यूज कर लो लो ती यह आखरी के हजार रुपे बचे मेरे पास अब चलो यहां से ठीक है कि जाने से पहले साहीं बाबा के मंदिर चलते हैं दर्शन करने आपके आवाज नहीं आ रही है कि आपकी आवाज नहीं आ रही है क्या डैट आप लुकार में बैठे मैं भी आता हूं जल्दी आना बेटा है दैट के लिए आयो चाहँ है अरे और जोड़ में से बलाइक आवाज नहीं आ रहे है बॉख लोग खुकार jei खूकार आच्योझ कि अ कि अुव सेथे नहन देटाने के अहन कि अ कि अुव सेथे हैं। ओार्ग ओार्ग कर दो स मुड़रे का पीजा है ऊतना है तुरत है कर दो कर दो माँ तुझर कर मों सिंग दद एक का व म रले केन किव답 झाल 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 झाल? बोब आखिःको लो। आपके गोलो, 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 आपके डार… डार दो रहा है मैं दिऴ, मैं दिऴ, दिर्स आँ को नहीं डार दो रहा है दोड़ को accessible आँ मा कीव, तुम भी हम द मुनुद थी behave दिव तुम दी giue तुम भी डिवी, डिवी, दिवी डिवी, डिवी बेटी सामने मारे लड़के को नाश्ता दिया क्या नहीं मा एक बर उससे मिलतो लो बहुत बुरा हुआ उसके परिवार के साथ ठीक है मा जब जाओगी तो बता दे ना उसके लिए नाश्ता दे दूंगी तुम्हें ठीक है मा सुनिये कोई है वो बिजारा बहुत दुखी कि अब जाओगा वोगा सुनिये क्या कॉफी गर्ल्स टिफिन क्या सभी टाम पर लाइए ऐसे क्या देख रहे हो कुछ नहीं कोई बात तो है तुम्हारे माबाप नहीं रहे तुम्हें इस बात का दुख नहीं है है लेकिन तुम्हें देखके तु ऐसा नहीं लग रहा क्या दुख को बाहर देखना जुरूरी है क्या है दुख है यहां है जल रहा है और वो बाहर आएगा उस दिन बाहर आएगा जिस दिन वो बाम रखने वाला पकड़ा जाएगा देखना तब घाम से बाहर आएगा वो तुम फिक्र मत करो पुलिस उन्हें पकड़ लेगी प साल बिछा कर पंची पकड़ते हैं वैसे ही मैं उन सब को पकड़ूंगा और साइं बाबा के मंदिर पर ले आकर बॉम से उड़ा दूगा सुनो, तुम नॉर्मल बात करोगे तो मुझे नॉर्मल लगोगे पर ऐसी बात करोगे तो मैं तुम्हें पागली समझूञी तुम है नाच्ता देने आ गई तुम तोलटा मुझे्जा शौक दे रहे हो मार डालूँगा खतमकरदूँगा मैं चल्दियो हां दौर का नगर बॉम ब्लास्ट को तीन दिन हो गए हैं लेकिन अब तक कोई गिरफतारी नहीं हुई है और ये बात हमारी समझ के बाहर है सरकार ने पीडितों को एक लाग रुपे मुआफ़ा देने की घोशना की है उनका परिवार इस वक्त किस हाल में है ये बताना हमारा फर्ज है आईए मिलते हैं ऐसे ही एक परिवार से मुआफ़े की रुपे सरकार आपको एक लाग रुपे दे रही है इससे क्या आप खुश ह खुशी कहां की खुशी है और कैसी खुशी है शरीर बुढ़ा हो गया हाथों में ताकत नहीं पेट भरने के लिए भी दूसरे पर निर्वर रहना पड़ता है और हमारे घर का एक ही सहारा था वो भी अपाही जोकर मेरी आखों के सामने पड़ा रहता है इस बुढ़ापे म जिसका एक लोता बेटा ऐसी हालत में हो उसके क्या दशाओंगी बताओ मेरा सहारा बनने वाला मेरा बेटा आज दूसरे के सहारे जिन्दा रहने पर मच्पूर है यह देखकर किसे खुशी होगी बाबू आज घर की जिम्मेदारी मेरे बेटे की जगा मेरी बहु उठा रही है बच्चे हसना खेलना भूल गए है बहु के चेहरे से मुस्कान चली गई एक लोता बेटा मुर्दे की तरह बड़ा है किस बात की खुशी होगी मुझे मेरे बेटे के बदले मुझे दो लाक रुपए मिल रहे है उससे हमारे जिन्दिकी तो नहीं गुजर जाएगी मेरा बेटा सही होता तो जिन्दिकी बड़ा में कमा कर खिलाता है तो देखा आपने बॉम ब्लास्ट में मारे गए लोगों के परिवार का हाल कैमेरा मैन प्रकाश के साथ साइटेन टीवी प्रकाश के साइटेन टीवी प्रकाश के आरोपियों को पुलिस ने पहचान लिया है आरोपियो ने ये बॉम ब्लास्ट मोबाइल के जरिये ऑपरेट किया था ये लोग एक सब्दा पहले शहर में आ गये थे और यूज मी लॉज में ठहरे हुए थे ये बात हमें सुत्रों से पता चली है अब हम आपको यूज मी लॉज में ठहरे हुए थे यही वो लॉज जिसका टेररिस्ट ने यूज किया था देखे अच्छी तरह से देखे यही है यूज मी लॉज हम उसके और से बात करने की कोशिश करेंगे अब हम उनसे सवाल करेंगे यही है यही है यूज मैं लगा कर सीने में घूम रहेते क्या सबकी तरहाय है였습니다 दिखाया और रहने लगे मतलब आपका और उसका कोई संबन नहीं है उन सब को ट्रेनिंग देखर मैं नहीं भेजा है क्या बेग गुफी की बात कर रहा है अच्छी तरह से देखिए एक जिम्मेदार नागरे कैसी बात कर रहा है बताएए इसकी सरकत के लिए क्या सलूप करना चाहिए इसके साथ बताएए बताएए आप लोग चुप क्यों है आप सबी लोग बोलेंगे तो इक रिसोपा बताएंगे अगर मैं दो मिनट चूप रहा तो तुम इन सब को मैं उनका लीडर हूँ यह बता दोगे देखिए जो कुछ भी हो उसके लिए मुझे भी बहुत दुख है अगर मैं जानता कि वो टेर्रिस्ट हैं तो मैं अपना कमरा उने ने देता कि में भी है कसके लुआ है कि है है और आफर णा फैसा चोटो कि तुम यूसमीलॉच में काम करते होगे मुझसे मत पूछे मैं किसी को नहीं जानता कि कि तुम्हारे घर में और कौन कोने चोटो कि डरो मत चोटो बताओ ना मैं बहन और माबाप कल तक तो मेरे साथ भी सब थे मॉम डाड दीदी सब लोग लेकिन तीन दिन पहले सट्टनली सब छोड़कर चलें कि मुझे ऐसे मत देखो चोटो मैं जानता हूं तुमने उन्हें द देखा है जुनने मेरा परिवार मुझे चल लिया तुम बहुत लखी हो चोटो अपने परिवार का ख्याल रखना हूं अब भाई अचोटो भाई निउस में जैसे पताया कि छे लोग ते लेकिन वह दो लोग थे दिन में बाहर नहीं आते है थे और रात में बाहर जाते थे वह अगर उनसे मिलने दो लोग आते थे कौन है वह नाम क्योंकर अब पपूसा और दूसरे का नहीं पड़ता वह दिखते कैसे दिखने में ऐसे कुछ खास नहीं थे हम जैसे ही लोग थे वह आपके उमर के थे वह लोग कहां से आते जानते हैं अब कहां जाएंगे और कहां अपनी जगा बंजारा गे जाएंगे जरो भाई मैंने जो आपको बताया हो किसी को मत बताना किसी को नहीं बताऊंगा अपनी फैमिली का क्याल रख रहा है ठीक है टोटल चार लोग वसमें से दो यहां के लोकल है और दो बाहर के वसमें से एक का नाम है पपू और मुझे ढोना है इस पपू को कहां मिलेगा यह पपू पपू कहां मिलेगा पपू कहां ढोनो मैं उसे जिश में कहीं भी कोई भी दंगे होते हैं तो इसका संबंध हैद्रबाद से होता है एक जमाने में आजमगड को अतंगबादियों का अगड़ माना जाता था तो अब क्या हैदरबाद भी एक और आजमगड बढ़ने माला है अजबाग उत्तरप्रदेश में हैं इंडियन मुजाहीदीन संगतं के सारे लोग आजबाग के ही हैं इंडियन मुझाहीदीन इसके बाए में नेट पर सलच करना पड़ेगा सब्सक्राइब बंबाइ अबू बशेर उत्तरप्रदेश अब्दुलरजाक मनसूरी एज 27 एब्रोइडरी यूनिट ओनर पंकच हैतराबाद से सौट पंकच एक चोर के बारे में तो सर्फ एक चोर ही बता सकता है पपू अगर पपू मिल गया तब फिर पंकच के बारे में भी बता चल जाएगा या फिर पंकच पंकच को पकड़े तो वो मुझे इन सब के बारे में बता सकता है मुझे किसी भी तरह पंकच को ढूणना होगा और फिर मैं पंकच के सहारे पपू को आसानी से ढूण लोगा सो पंकच सो तरह पंकच के बारे में पंकच को य्राइ़ एड़े को बारे में के सहारे में एड़ा मुझे को य्रपाइ़ य्राइ़ है जटू एक पीट पूरी दो देराओ भाई है अब ये क्या है वे ये चाहिए है या हुआ साब पंकज ने बोला था यहां के चाहिए अच्छी होती यह पंकज कौन है करें अच्छी सर्विस देगा तू आज के बास से अच्छी सर्विस देना मुझे चाहिए कौन हूं पंकज का फ्रेंड हूं पंकज का फ्रेंड हूं मैं यह पंकज कौन है अब बहुत है यह वह देखता निक्या वर्य देखके जाना तू दिखाएगा क्या वह बहुत बढ़ रहा है तू है और दोस्त निर्टा निए पंकच के दोस्त निकल यहां से आप पंकच के दोस्त हो वो मेरा दोस्त है फिक है जाए यह निकलते हैं यहां से है के भी को तो ब्री यह पूसर है अ है वब पर भी कि आधा थैज कर दोत खोर इसे के अधा बाई अधा इसे के एज कर आधा इज्ल आ इसे के आधा आ आधा रह व आधा आधा वाई दो दिन से घर में ताला लगा हुआ है वो लोग मिलें तो रहें जान से मारत हूं पर उन्हें पकड़ने के लिए यहां माँ खुम रहा हूं अधिया तुम्हारा दिमाग तो सही है रात को शम्षान घाट में घूंते रह देओ तुम्हें बुरे सपने भी आते हैं क्या तुम तक मैंने इसे इस बारे में कुछ नहीं बताया है यह आधी रात को भूत की तरह यहां वहां घूमता रहता है अब आप ही कुछ कर सकते हैं पंडिच जी सिंदूर बहुत थोड़ा दिया थोड़ा और दीजिये ना किसलिए बेटी तुमने ऐसा क्यों किया मेरे इस दोसको कुछ कम नहीं चलता सब कुछ उसे जाता चाहिए होता है वन्ना यह दुखी हो जाता है इसलिए यह लो भगवान का ताबीज है इसे पहना दो बस एक कम से कम दस्त दीजिए ने बेटी एक पहना दो काफी है अरे पंडिची इससे देखिये तो सही यह कुछ बोले तो मन को शांती मिलेगी समझ में आगा परिशानी क्या है तभी मैं इसका खयाल रख सकती हूं ना समझने की कोशिश कीजिए क्या पागल पन लगा रखा है अब चलो यहां से देखा आपने लड़की से कैसे बात करते हैं यह भी नहीं पता अब आप ही से समझाई यह अच्छी बात नहीं है प्यार से बात किया करो ओ ऐसा है क्या ठीक कोई बात नहीं जैसा तुम चाहते हो वैसे रहूं यह हुई ना बात पंडिची शोर पर मिल रहा बेटी सब सहला पड़ेगा अब चलो मुझे किड्नेप क्यों किया क्या चाहिए तुझे बता करत तो थिरी तो वो पंकच कौन है मैं नि जानता और मैं उसका फ्रेंड भी नहीं हूं कौन है तुचाहता है चुगर बोलता है अरे तुचाहता है क्या आया बता न मुझे अब सुन पंकच की तरह ही दूआरका तुम पंकच के बार में जानते हो चुबेढ़को के बार में भी बता होगा यह चुब चाप बता कि कहा है वरना अपने पक्पो जैसे लोग राम नाम जबते हैं वैसे मैं तीन दिन से पंकच का नाम चब रहा हूं तब जाके तू मिला अब तू बोल रहा कि तू जानता है नहीं उसे मेरे इतने दिन की मैने तो वेस्ट हो गई तू नाम तू आज आ पर सुझ लड़के लोग को मारा नवाप आप बाए वार सपेक्स वीडियो आया है इसे तू अपना रयास क्या होगे असको किसने पहजा इसे अरे श्यसे नबर से आया है को है यह तुम्हें कोई वीडियो मिला है क्या यह ए लो जब सब्सक्राइब अंब बात बताओ तो वीडियो के साथ कौई मैसज भी यह नहीं अब मेरी पास पथ्थर घटी पप्पी को ले आओ और अपने दोस्त को छुला कि ले जाओ यह पथर गटी का यह रहे हैं अरे यार कोई भी हो, हमें उस से क्या, उसने हमारे फ्रेंड को किड्नैप किया है, क्या हम लोग छोप रहेंगे, दोस्तों, हमारा सरफ एक यूसूल है, हमारे फ्रेंड से हमारी जान है, और हम उनके लिए कुछ भी करेंगे, सर्फ बोलना नहीं हमें, कुछ करना भी है, और हमें मौका मिला है दोस्तों कि हम दिखा दें कि हमारे फ्रेंड्शिप का पावर क्या है दोस्तों हम यह अपने लिए कर रहे हैं अपने दोस्त के खादिर कर रहे हैं जान दे देंगे लेकिन अपने दोस्त को नहीं छोड़ेंगे है किया केते हो नहीं चोड़ेंगों खूड़ेंगे उसे हमारे जान की जूरत नहीं है उसे तो पथर गटी पथरी पप्पू चाहिए ये तो मुझे भी नहीं आल 원 लेकिन ये पथर गटी पप्पू तो जोटegen कर बड़ा तक बजूर्ग से लेकर बच्चा तक हमें सब के डेटा क्लेक्ट करने होंगे हमें तुस आदमी को सिर्फ पप्पू को देना है और हमारा फ्रेंड वापस मिल जाए या क्या तो हम अपने लिए नहीं कर रहे हैं अपने दोस्त की खादिर कर रहे हैं आप सब निकलते हैं डेटा क्लेक्ट करके शाम को यहीं मिलेंगे चलो चलो पूरा डेटा क्लेक्ट किया है यह रही लिस्ट टोटल कितने हैं 88 के लगवग अब उसमें से वो पत्थर कट्टे पप्पू कौन है आपके उमर के थे हैं इसमें से 20 और 30 की बीच में कितने लोग हैं उनके डीटेल्स बता पप्पू असली नाम दूलकर कपड़े की दुकान पर काम करता है पपू असली नाम सल्मान बीटेकर के खाली बैठा है पपू असली नाम जुनाइब दूद बेचता है पपू असली नाम फैजल फूल बेचता है पपू असली नाम जनीप बाइक मेकैनिक पपू असली नाम अजगर मोबाइल रिपेडर कपड़ा बेचने वाला फूल बेचने वाला दूद बेचने वाला और बीटेक करके बेर मोबाइल रिपेरिंग बॉम तो बाइक में नहीं लगाया लेकिन बॉम ऑपरेट के से किया आरोपिय ने ये बॉम प्लास मोबाइल के जरीए ऑपरेट किया था येस मोबाइल शॉप का एड्रेस दो ये दोगो भाई इसमें पूरी डिटेल लिखी हुई है पप्पू तु तो फस किया है तुम दोग निकलो में फ्रेंट को लिकर आता हूँ की के बाई चलते मुझे पप्पू का एड्रेस मिल गया तुम्हारी वजह से एक्चुली मैं त लेकिन तेरे फ्रेंट्स ने बहुत महिनत किया तेरे लिए तो शायद तो अच्छा है इंसान होगा ऐसे क्यों कोई डंग का काम करो और हां एक और बात आम दोने मिलें ये बात किसी कुमत बताना अब चुप चाप यहां से निकल ले ठीक है बाई चल कहां रहे गया ये कव पाएगा जल्दी आना ये तरवासा कैसे खुला रहे गया था ये तो सितम डा रही है मेरे दिल की घंटी टिंग टिंग कर रही है अफ ये कमर मुझे बेहोश करने का रादा है यार कहीं मुझे हार्ट टैक ना आ जाए ये क्या हो रहा है मेरे दिल में कुछ तो करना पड़ेगा कितने गलत बात है ऐसा नहीं सुचना चाहिए कौन है कि अच्छी साड़ी नहीं पहनी है साड़ी तो बहुत अच्छी है पर मुझसे कहीं कोई गल्ती हो गई तो मेरी नजर से नजर मिला कर नहीं देख सकते सच कहा है न नजर से डालने तो क्या हो जाएगा मैं कोई बच्चा हूँ क्या हम लड़कियों की नजरें तु मलड़कों से तेज हम लड़के। करोगे ह배 मैं तुम्हारी आखों में दिकुनंगी तुम्हें करना है करो फिलीज मुझसे नजरें पिलाओ तुम्हें पता नहीं मुझह क्या होता है बताव क्या करोगी में क्या करोंगा मैं दो फ्रम upset अहीं कुल एक दो पपू का एउ पपू कोई निए चरण आम आपाई ay अरे यहां तो बहुत सो लोग आगे इन में से पप्पू कौन है बोलना तुम में से पप्पू कौन है नहीं बताया तो बताया है अब नहीं बताएंगे है यह बताएंगे पक्पू कौन है मैं सिर्फ उस ही को ले जाओंगा वरना सब आये है रहा है रहा है रहा है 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 आप वह दो आप और वह दो आप रहा है हुआइञ है तुर्भ बंदा दो जिंदा रोगे वरना सारे के सारे माले जाओगे अबे सिर्फ चार लोग बचे हो बदा दो कौन है यार तुम लोगों को बास समझ भी नहीं आती चुब चाप ये बदा दो कि पप्पू कौन है और अपनी जान बचा लो ना यार! अब तुम दोनों बचे को बता दो दोनों में पपो कौन हिसस्य उस्षय स्य only got है वह चुक्र शुक्रणी बहाँ ठीई ऐ। अब यह कैसे हो सकता है इअ होदा तो तुम लग पहली बता थे यह तो नहीं इ zelf तुम दूनों में से कोन यह भाई नहीं भाई यह है नहीं भाई यह है अभी क्या कुछ्चन पेपर ला दिया आइफोन का प्राइस क्या है पचास हज़ा ले पपू तुम्हेरा मुबाइल शॉप है ना कितना भागे का भाई नाइस तुम्हें जा रहा है चल पप्पू तो मुझे मिल गया, तू निकल ले, अबे कहां जा रहा है, उपर गोरा, देख, क्यूट फैमिली है न, देख तो ने क्या किया, एक और वीडियो देख ले, बहुत खूबसूरत है न, इसके मन में न जाने कितने सपने होंगे अपनी आने वाले जिन्दगी के लिए, पता इसके साथ क्या हुआ, देख ले, अरे बहुत से लोग है रे, कितनों को गिरेगा, बच्चे हैं, पूड़े हैं, मासूम हैं, इन लोगों की गलती क्या थी, इन्होंने क्या भी गड़ा था तुम्हारा, अगर सडक पर कच्रा पड़ा हो, तो हम उसके बद्बू तक बरदाश्ट नहीं कर पाते, लेकिन वहां क्या होगा, एक साथ सौ सौ लोग जल रहे थे, तुझे वहां की बद्बू का अंदाजा है, लोगों के दर्द और चीखों का अंदाजा है तुझे, एक का पैर कट ग अरे तु क्या समझेगा, क्योंकि वहां तेरे माँ बाप बेहन बेटी नहीं जल रहे थे, एक माँ अपने बेटे को पहचान नहीं पाई जब तक कि उसका डेने टेस्ट नहीं हुआ, इतना जल गया था हो, अब चल चुपचा बदा, वो यूज मी लॉज में जो भी लोग ह वो कहां रहेंगे, और उनके नाम क्या है, उनकी पहचान क्या है, चल बता, जो बूच रहा हो, साफ साफ बदा दे, वरना बहुत बुरी मौत मारूँगा तुझे, मैं पुलिस के तरह तुझे स्टेप बाई स्टेप टॉचर करके नहीं मारूँगा, वो तरीका नहीं पता यह देख, इसे कैता है, डमबल, देख ले, से मारूँ तो तरे सारे ताट टूट जाएंगे, देखेगा, देखेगा, रुच जो बताता हू बता बता बता, जल्दी बता चल बता बोल, उस दिन हम लग मिलेते, 761-762 में बज इतना ही में जानता हूं अलो बेटा इस वे फोन करके परिशान मत कर वरना फोन नहीं हूं तुम्हारा पड़ोसी अंकल अंकल बोलिये कुछ नहीं बेटा तुम एक बार घर तो आओ बेटी की शादी की बात करनी थी ठीक है अंकल मैं बस अभी आता हूं लगता है आपको शादी की बहुत जल्दी है अगर सब सही रहा तो आइसा ही करेंगे बेटा तुम पहले आओ तो सही ओके अंकल मैं आ रहा कोई खास बात है क्या है वो आप से शादी की बात करनी थी ना गुड़ तो फिर बताये क्या बात करेंगे बैटा पका बात करेंगे पहले कॉफी तो पीलो अंकल तो बिल्कुल फॉर्म में है पंडी जी लड़का आ गया है पंडी जी आप 11 बुजे तक आ जाए तो क्यों बेटी कॉफी कैसी है बहुत अच्छी अंकल क्या है कि आज मेरी बेटी को लड़के वाले देखने आ रहा है घर में काम बहुत है सब मुझे अकेली करना पड़ता है अरे बाबरे कोई हेल्प हो तो मुझे बताईये तुम तो हेल्पिंग नेचर के हो ही बेटा अगर मेरा बेटा होता तो तुम्हारे जैसा ही होता अरे क्या हुआ बेटा क्या हुआ अरे क्या हुआ अंकल ऐसी बाते क्यों बोल रहे है क्या गलत क्या दिया मैंने आपने बेटा बोल दिया मतलब शादी की बात करने आपको हां तो इस रिष्टे से आगे बात करना अच्छा ल मार्केट में जाकर कि फूल लाना है और मिठाई की दुकान से मिठाईया लानी है और लोटते समय रास्ते में दुकान से कॉल्ड रिंक की बोच लेले अरे पैसे तो ले आएगा तुझे तुम्हें दीख लूँगा बेटा यहां रख दो नौकर्स मत रखाए हैं यह बेठो बेटी अंकल यह कौन है सामने वाले घर में रहता है मेरे बेटे की तरह अंकल आप रिष्टा मत जोड़िए गुसा रहा है मुझे मैं आपको इतनी दिन से अंकल-अंकल कहते आ रहा हूं मुझे ससुर बोलने हैं रहा है मुझे से बहुति मुझे से नहीं होगा तो कि अलव की मुझे प्रवल्द गर्संद शादी करना चाहता हूं तैयं चुट нам aspire रभिर किया रहा है और और मर अने लॉस रात है कि फायदा उसे पता है अओ मैं फिर बिव यू थो यू तुम्हें चछंदर करनी था पापा चलतार हु जब तो द्वारे इक अब भूटबर द्वारका नगर ब्लास्ट में जुड़े पप्पू नाम के वेक्ति को किसी अंजान वेक्ति ने मार के उसे पार्क में फेक दिया है यह तस्वीरें हम आपको लाइब दिखा रहे हैं बावेश अभी वहां के हालात क्या है अभी यहां लाश में चिट्टी पाई गई है जिसमें लिखा हुआ है 761762 जो बॉम ब्लास से जुड़ा हुआ है और इसमें यह भी लिखा है कि मैं इससे चुड़े हुए सभी गुनागारों को माड डालूगा क्यों देखा क्या देखा सर पता नहीं मुझे नहीं मालूम वो जाहे जो भी हो वो कल का सूरज नहीं देखेगा वो सामने उस घर में रहता है आए गाई तुम लोग मुझे ढून रहे हुना वो मेरा ही गर है दस बत चुके हैं कॉलनी में सवाराम से सो रहे हैं यहां पीछे एक ग्राउंड है वहां चलके आराम से बात करते हैं करें कि तुम लोग तुबड़े फास्ट हो या बहुत जल्दी पहुच गए हां भाई को मिल गया हो याb कौन उसे दे ले भाई से बात कर भाई मतलब नाम क्या है काम क्या है नाम काम से क्या ले नाम भाई से बात कर नहीं करूंगा बोल दे उसे मुझे उससे बात नहीं करनी बाई लाउट स्पीकर अंकर कियारे मैं कौन नहीं बताएगा तो मुझसे बात नहीं करेगा नहीं बात करूंगा तो फिर सुन द्वार का नगर में दिवाली मनाने वाला मैं है हूं इतने दिन से मैं तुझसे ही बात करने का अंदजार कर रहा था तो ने इन टट्वों को क्या के के बेजा मुझे नहीं बता पर यह मुझे घूर घूर के देख रहे हैं जो मुझे जरा भी पसंद नहीं है दस मिनिट के बाद फोन कर तब तक मैंने सुला देता मुझसे बात कर बोला ना दस मिनिट बाद जी भर के कर लेना हुआयार हुआयार यह हूँ धुष हुपआँ हुपआँ हुआ छूआ दूठ तॉट हो हो फजय को अझा हुआ है हुआ हो एखçar हुआ है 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 हो व. अ बह अरे श्राबा इस टाइमिंग तो तरी बहुत अच्छी है तेरा प्रॉब्लम क्या है मुझे तू चाहिए तुझे जान से मारना है मुझे मारोगी और कौन हो जानते हो नहीं जानते हो नहीं जानता तो बिना पहचान के मुझत कैसे पहुंचोगे मैं तेरे पास नहीं आँगा तू आएगा मेरे पास भाग के मेरी बात लिखके ले ले मैं ऐसा काम करूँगा कि तू दोड़ते भागती मेरे पास आएगा मुझे जानते नहीं और अपने पास बुला लोगे जानता हूँ, तेरे बारे में बहुत कुछ जानता हूँ तू दौर का नगर ब्लास्ट के लिए दो साल से प्लैन कर रहा था तू राजस्थान बॉर्डर पार करके यहां पर आया है और तुझे यहां रिसीब करने वाला कुरेशी है तू यहां से मुंबई किया था मुंबई में तुझे पना देने वाला फैसल है एक हफ़ते पहले तू हैदरबाद आया था तुझे यहां फेक सिम कार्ड, फेक पासपोर्ट देने वाला है और तुझे यहां पना देने वाला अजगर है इतना ही नहीं, मैं ये भी जानता हूँ कि तुझे मॉम सप्लाई सयद ने किया था अमोनियम लाने वाला अकबर है इस तरह तुझे जाने अन जाने हेल्प करने वाले टोटल तेरा लोग थे और मैं किसी को भी नहीं छोड़ूगा और रहे तेरी बात, तो जिस दिन तु मेरी आखों के सामने आएगा, उसी दिन तेरी स्पेशल दिवाली होगी तुझे ऐसे जराऊंगा, ऐसे जराऊंगा कि तेरी बॉड़ी का एक भी पार्ट नहीं दिखेगा जितनी दूर तु मचसे भागने की पुशिश कर रहा है, कर ले, कर ले लेकिन तु मरेगा तु मेरे हाथो, मेरे हाथो मरेगा तु 761, 762 क्या है, क्या हो सकता है लारज़ेस्ट कंट्री इन वर्ल इसका मतलब, सारी दुनिया में लंबाई और चौडाई के हिसाब से भारत साथवे नंबर पढ़ है What about six? मेट्रोपलिटन सिटी इन इंडिया मतलब, six नंबर पर है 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 हैधराबाद seven इंडिया, six हैधराबाद तो फिर ये one or two क्या है मेभी ये persons होगे और उन में से 761 मतलब मेन परसन होगे 762 मतलब उसका सस्टिम होगे इने भी पकड़ना होगा लेकिन कैसे तुमने उसे इतना भड़काया क्यों? वो जो कोई भी है उसे हमारे बारे में बहुत कुछ पता है वो सिर्फ हुआ है वही जानता है लेकिन जो होने वाला है वो नहीं जानता है एक और बात हम यहीं हैधराबाद में उसे यही पता है हम उसके पास कैसे जाएंगे वो यही सोचता होगा उसे ऐसे ही सोचने दो तब तक हम अपना काम पूरा कर देंगे क्या हो गया तुमें? तुम रात को मेरा फोन कट करती है और सुबह होते पूछती हूँ कि आप कौन बोल रहा है तुम जैसे लोगों से बचना भी तो परता है तुम्हारे सामने से तो नहीं जाऊंगी मुझे इसे लग रहा है कि तुम्हारे भेजे में कुछ कच्रा गुज़ गया है ज़रा देखने तू अब हरनी ने क्या हुआ या क्या यहां मैं अरे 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 इस आपसे है हां तो सब देख रहे है छोड़ो ना मुझे किसी की परवानी है क्या हुआ तुम इस तरह आवाज करें काल रही हो क्या चाहिए तुम्हें बोलो जो चाहिए वह मिलेगा क्या करूंद नहीं हो सकको तो भी देना पड़ेगा कि फोन क्या तो कट करोंगी करोंगी थे सक्षेशादि करोंगी अब אצ Whatsapp करोंगी ठीच तु जाओ कि निरा उसका घर अगर हम 10 मेट्रों के दूसे देख सकते हैं उसके आफिस से आने का समय है जरूरत नहीं है चलो यह 761 और 762 दोनों को बाहर निकालना ही पड़ेगा पर यह दोनों होंगे कहा है क्या बात है परिशान लग रहे है क्लाइंट हेड ने फोन किया था यह तो अच्छी बात है ना दिमाग खराब करके रखा है दिमाग खराब कर दिया और ने तो क्या क्या दिमाग खराब कर दिया और ने तो क्या मैने उसका काम ने किया Q- L manager ने प्रोजेक्ट मैनेजर को बताया होगा और प्रोजेक्ट मैनेजर ने Department Head को बताया होगा और Department Head ने Client Head को बताया होगा और फिर उसने मेरा दिमार खरप कर दिया मेरी Daily Report में हम लोग जो भी काम करते हैं उसकी सारी Report यॉस से Client Head को दे देनी चाहिए मतलब मुझेळक काम करता है और हम जो भी करते हो उसे पता चल जाता है फिर तो 761 और 762 से काम कराने वाला वो client head कही ने कही जरूर बैठाओगा वो ही से control करता होगा ये लोग क्या कर रहे हैं आवार कहां पर कर रहे हैं ये सारी जानकारी उसे होगी तो अगर client head को पकड़ लिया जाए तो इनके बारे में सब पता चल जाएगा लेकिन जब यही नहीं मिल रहे हैं तो वो कैसे मिलेंगे कैसे हैं इनका boss का होगा कौन होगा इनहें कैसे पकड़े हैं और इनके boss को कैसे पकड़े हैं इन सब को बाहर कैसे निकाला जाए एक आइडिया है येस अब तक हमने छोटे-छोटे काम किये हैं पर अब एक बड़ा धमाका करना पड़ेगा इतना बड़ा धमाका की world war की तरह history में लिखा जाना चाहिए इसके लिए बराबर 10 मिनट पहले सारे काम होने चाहिए क्या कहा उसने वो मैं बाद में बताऊँगा इस काम के लिए मुझे आदमी चाहिए 200 लोग दे दूँ मुझे 300 लोग चाहिए 300 लोग क्यों वो जो भी है हमारे इंक्वाइरी अच्छे से कर रहा है इसलिए हमारे आदमी हमने यूज करेंगे मैंने नियूस पेपर में बंगार उबस्ती के गुंडों के बारे में पढ़ा था तुम हिंदी पढ़ने में एक्सपर्ट हो एंग्लिश पेपर बंगार उबस्ती के गुंडों के बारे में था सच में वो बहुत ही अच्छे लड़के हैं सिर्फ उन्हें पैसे चाहिए जो किसलिए ये सब सवाल नहीं करेंगे वो सुनिये सुनिये कहां है सुनिये ना हां बोलो सिर्फ आवाजी सुनाई दे रही है अब हैं कहां मल मूत्र विसरजन में हो कहां बातरूं में हो यार बोलो क्यों आई हो तुम्हारा लैपटाप कहा है देखो टेबल परी होगा तुम्हारा वॉलट कहा है बुक्स के पास और यह सब चोड़ो यार बता हूँ कितनी किया सब 2,000,000 की रिडिट कार्ड मेरे पास कब से लिकिन मैंने आज तक कभी 10,000 एक तिन में बहुत अच्छी आयार तुमने पैसों से खरीद लेती ना का मुझे चुना लगा दिया तुमने तो कल मुझे हक कर लिया ना तो सब के 2,000,000 फिर किसक्या तो लुट जाओंगा शान्त हो जाओ क्या इतने छोटे से अमांट के लिए तुम फिक्र कर रहे हो तुम मेरे पास क्यों आई नाश्टे के लिए बुलाने आई नाश्टे के नाम पर 2 ला खुर्पे खर्च करा दिये कल लंच पर बुलाने आओगी फिर तुम मै अधिलब काम बहुत बड़ा है क्या काम बड़ा ही होगा भाई नाश्टा कर आई और फिर दो मिनट के बाद तुम्हें पिर से ओर देना है तुम्हें भूख लगिया क्या अरे ओर नहीं देंगे तो बैठेंगे कैसे तुमने मुझे यहां पर क्यों बलाया थोड़ी तो ब बात करने के लिए बात करने के लिए वह भी शांती से अरे आप कैफे में बैठें गार्डन में नहीं आया है सुनो ना शोना मोना मैंने जो डाइमंड रिंग देखी है ना बहुत सुंदर है लेकर दोगे ना चेरवां रख्यों ही है विराजमान हो जाए यह यह क्या कर रह क्या बात करने हैं यह बताओ कि तुमने मुझे क्यों पसंद किया तुम्हें पसंद करने के पीछे तीन वज़े हैं जरा बताना तो पहली वज़ा तुम और लड़कियों जैसे नहीं तुम्हें बहुत फर्क है क्या फर्क है पर्क यह है कि आज लड़कियां सुभे उठती तो तुम मुझसे लड़ोगी नहीं मुझ पर गुस्सा नहीं होगी बल्कि अपनी आखो में आशु भर कर मेरे गले लगकर कहोगी मुझे क्यू मारा तुम ने और उसके बाद सारा गुस्सा थोक दोगी तो तुम हमेशा मुझे नीचा दिखाना चाहते हो क्या नहीं मैं तो अपनी पलकों पर रखना चाहें और तीसरी वजा आज कल की लड़ियां मड़ी शकीरा टाइब की हो गई हैं लेकिन तुम सावित्री टाइब कियो तुम मौरन भी हो और ट्रडिशनल भी ऐसा कुछ नहीं है सब लड़किया मेरे जैसी होती है ऐसा होई नहीं सकता कोई तु तु क्या मैं ये बात प्रूफ करके देखा दो हाँ एक काम करते हैं आज वीकेंड है तो मैं तुम्हाई सारी फ्रेंड्स को एक एक करके फोन लेगांगा और फिर तुम्हें पता चल जाएगा कि पर क्या है ओके सबसे पहला फोन किसे करों सुकन्या को कॉल करों नहीं उसक पर काम कर रही है और तुम उसे शकीरा वकीरा बोल रहे थे अब उसे फोन करों कि अब समझे आके अब दूसरी फ्रेंड की बारे कॉल करों नहीं घर चलते हैं कि हाई बात है मम्ही अच्छी घर पर नहीं है और अफिस का काम पेंटिंग है इसलिय में यहाई अजलaları इसने पैरेंस बाहर गए है तो इस प्रोफेंस बाहर गए तो है तो अपने बॉयर्फेंड को बुला लिया है तो अब समझ मैं तुम्हे और परक्त बहुत अच्छी तरह तो अब चले तुमने जितना कहा था उतना रेडी है अब आगे का प्लान क्या है बताओ यह हैदराबाद है एरिया 650 स्क्वेर किलोमेटर्स घंबाई 158 किलोमेटर्स चोड़ाई 47 किलोमेटर्स उंचाई 536 मीचर्स पूरी आबादी 1,17,23,548 सारे घर 8,49,051 टोटल वेहिकल्स 34,00 टोटल वजन 2,85,50,575 टन्स इतने वजनदार है हिदराबाद को हमें डराना है वो कैसे? 60 किलो वजन के इंसान को एक छोटी सी गन डरा देती है हम हिदराबाद को नहीं डरा सकते हैं? कैसे? हिदराबाद में जेडी मेट से लेकर खलक नामा तक हाइटेक सिटी से लेकर मौला आली तक छोटे बड़े मिलाकर पुरे 60 में एरियाज हैं हर एरिया में एक पुलिस टेशन है और हर पुलिस टेशन का एक सी आई है रात को नौ बचते ही सारे सी आई अपने धर चले जाते हैं और थोड़ी देर बाद कॉंस्टेबल्स उसके बाद हमारे चार चार आदमी हर एक सी आई के घर पर जाएंगे वहां हमारे आदमी बेल बजाएंगे तब वो सी आई बहार आई है कौन हो तू क्या चाहिए तुम्हें सी आई चिठी पढ़ेंगे पढ़ते-पढ़ते वह अचानक रुख जाएंगे यह तो हमारा अद्रेस है तुम्हें क्या चाहिए कंफर्मिशन के लिए क्या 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 बत्तर रहे हो और थाब हमारे आदमी जनरली एक मिनिट में 60 सेकंड्स होते हैं एक सेकंड पर एक आदमी यानि 60 सेकंड में 60 आदमी यानि एक मिनिट में 60 के साथ सारे C.I.S किटनैप हो जाएंगे उसके बाद सारे C.I.S के किटनैपिंग की खबर मीडिया में दे देंगे Breaking News किटनैप किटनैप किसने और क्यों किया किसी को कुछ नहीं पता किटनैप किए C.I.S को बंदक बनाएंगे या छोड़ देंगे अभी इस बारे में कोई भी कुछ नहीं कह रहा किटनैप किये गए C.I.S के परिवार वाले बहुत ही घबराएं हुए हैं आखिर में किटनैप किसने किया नहीं पता सर आप क्या करेंगा मुझे नहीं पता दस पिनिट के अंदर मेरे पास मेरे लोग होने चाहिए समझे पूरी सिटी को एलेट कर दो डास्क सोस बढ़ाईए स्पेशल फोर्स को बुलाईए अब हमारा सेकेंड बैश अल्रेडी मेरे बताए गए जगहों पर कूरियर बॉक्स लेकर तैयार अब स्टार्ट हुए तो बराबर पांच मिनिट में कूरियर डिलेवर हो जाएगा कूरियर कैसे पैक किया है जैसा आपने बोला वैसा करने में तीर मिनिट का डाइम लगेगा स्टार्ट करने को बुला वो बदाई गई जगहों पर पहुंच गया हो ले अब अंदर गया होंगे बॉक्स की डिलिवरी दे रहे होंगे कुरियर ओपन करने के बाद देखकर सब शौक हो जाएगे वहां क्या हुआ देखना चाहोगे चलो दिखादा में पी कर हकामा कर रहे बेदे में पिताने किया फुलिस के कुरियर में क्या रखा है जो आपने दिया वो ही रखा नहीं रखा जो दिया था वो ही रखा था नो मैंने दिया हुआ पार्सल रखा होता तो आइंकर्स इस तरह हसकर बात नहीं करते ऐसे नहीं होता उस बॉक्स में क्या था बई RDX अगर यह ब्लास होता तो पूरा शहर रुख जाता सारी दुनिया मिलाकर एक सार दिवाली मनाती उत्रा धुआ होता उत्रा धुआ ठीकिन ऐसा हुआ ने आखिर हुआ क्या क्यों बे बॉक्स का धमाका क्यों नहीं हुआ यही सोच रहा हो ना उन बॉक्सेश में क्या जानता है? चाप अरे ये कौन है भाई जिसने पांच रुपे के चॉकलेट बेज़ के सौ रुपे खर्च करा दिये तुझे बोला था ना, तो खुछ चल कर मेरे पास आएगा तुने अपने आदमी बदले थे और मैंने तुरी बॉक्सेश मेरा प्लान तुझे कैसे पता चला, कैसे? भाई, आपसे काम है, इसलिए मैं लेगे आया हूँ काम क्या है भाई? एक गंटा पहले तुमसे मिलने कुछ लोग आया क्यों आये थे? क्या पूछा दोने? क्यों बताना एए तुझे मार नहीं खाना है तो चुपचाब बता दे क्या रे तुझे बताएंगे तेरी तो अरे वह बता रहे है न, तुझे उचल रहा है कर दिए बाल! हुअ produto निटे टॉरा को हुँष कि एद हुँर इभ nombreux हुई कि एदुटित को ऑनने है तुम हुँ हुँ एई चल बोल आई वो हमारा कुछ नहीं कर सकता सारे सी आई तो हमारे पास हैं पेवकूफ वोक्सिस के बारे में जनने वाला सी आई के बारे में नहीं जनता होगा तू बहुत स्मार्ट है लेकिन तेरे कुरियर वाले आदमी किड्नैपर्स सब मेरे आदमी थे अंग कर देखिए हम किड्नैपर नहीं है सर हम लोग तो बहुत शरीफ आदमी है कि सबकों जन्दी से ले जाकर भाई को सौफ देते हैं इनका फैसला भाई करेंगे ना तुझे बताओ तेरी गलती क्या है तुन्हें पुलीस को चीड़े और अगर उन्हें गुस्सा आ गया तो फिर वो तेरी सुसू भी रोप देंगे तुन्हें उनसे पंगा ले लिया है तो अब सिंपल सी बात है वो तुझे छोड़ेंगे नहीं अब तेरे पास कुछ नहीं ब करते हैं मैं किड्नैपर को वॉंड करता हूं वी आर कमिट टू कैच यू तुम भागोगे फिर भी हम तुम्हें नहीं छोड़ेंगे पुलीस की पावर क्या है यह बताएंगे ताइंक्यू चल बता तुम लोग कितने लोग हो तेरा लीडर को न है वो कहां रहता है चल बता पैन दो पैन यह क्या सर गन की जगे पैन मांग रहे हैं सर गन चाहिए नहीं पैन पैन एक और पैन और चाहिए क्या सब बताता हूं मुझे पता है मैं सब बताता हूं गुड पैन लिखने के लिए नहीं चुभाने के भी काम आता है नहीं पैन सिर्फ सच लिखने के लिए नहीं सच बलवाने के लिए होता है उसको लेकर आओ उसके दूसरे गेंग वालोगों को ऊठा दे तुमोण थे हैं प्वोन कर क्या ? प्वोन कर उसे चल बक 9-8-6-6-1-8-5-0-3-9 तुमारा फोन नमबर 8-3-282 by 11 G तुमारे घर का नमबर तुमावनदी का कॉलोनी में रहते हो अवंधिका कॉलनी के ऑपसिट सेकेंड लेफ्ट पोट राइट लेंगे तो तुम्हारा घर है तुम्हारा ओफिस माधवपुर में है सुबहे नौ बज़े ऑफिस जाते हैं और शांको छे बज़े वापस आते हैं तुम्हें ऑफिस के कैंटीन डखाना पसंद नहीं आता इस कि दूक लगती है तो हम चिलाते हैं उसे घर्द कहते हैं उसी चोट पर बार भार खाव लगे तो हम रोते हैं इसे दुख कहते हैं लेकिन मैं तुम्हें दुख नहीं दूँगा औरों की तरह रुलाऊंगा भी नहीं इससे भी बढ़कर हद से में ज्यादा दर्दूंगा सुनने में तो दर्द बहुत छोटा शब्द है पर उसका असर काफी भयानक होता है अरे वाथ तुने तो कमाल कर दिया इड्रेस के बारे में जानता है बस इतना ही ना पर मैं तेरे बारे में क्या जानता हूं तुझे पता है? जानते हो डीटेल में सुन ले बे गोल कॉंडा जिला के बरकत किला में प्रिंस होटल के पीछे वाले स्लम में स्ट्रेट जाएंगे तो पीस नंबर घर के अंडरगराउंड के बंकर में तू रहता है घर में दो बूढ़े रहते हैं तेरे घर का नंबर है 9-11-57 by 3 तेरे साथ हमेशा तेरा फ्रेंड के पूरे हैदराबाद में तेरे लिए काम करने वाले करीब एक हजार लोग हो पर केवल बारे लोगों को ही पता कि तू कहाँ पे रहता है बागी लोग नहीं जाने और तू अपने सारे काम होनी पारा लोगों के तू कि तेरे घर के बहुत पास एक पुराना एंबिलन्स भी है एमर्जनसी में भागने के लिए तेरे घर के आसपास के पांच घरों में तेरे ही आदमी रहता है तेरी रखवाली है चल अब तेरी पर्सनल बात करते हैं हाइट फाइब इलेविल वेट एटीटीटू टीशिट साइज डबल एक्सल पैंट थर्टीटू तेरे राइट साइड के रिप्स में चोट लगे है ट्रेनिंग के दोरान लगे लगे हैं इस वक्त तेरे साथ छे लोग है राइट साइड में तेरा फ्रेंड है लेफ्ट साइड में बाकी के लिए क्यों बे तेरे बारे में कोई इंफोर्मेशन गलत नहीं दी रहा तुम मेरे बारे में सब जानते हो अब एड्रेस छोड़ तेरा पूरा विकीपीडिया है मेरे पास चले एक और इंफोर्मेशन देता हूँ दस मिनिट में अपना घर खाली करके निगल ले वरना पकड़ा जाएगा पुलिस आल्रेडी वहाँ पर पहुंचती होगी भाई हमारे बारे में पुलिस को सारी इंफोर्मेशन है हमें तुरंत यहां से निकल जाना चाहिए शाबाश जीत गया रहे तू तू तो सच्व मुझे मेरे अड्डे से भगा रहा है दो दिन के बाद पॉल करूँगा तब तक इंजोई कर ले उसके बाद मैं तुझे भगाऊंगा तुन रहना तयार रहना अब मुझे बाद में भगाना पहले तू तू भाग ले अलब पून रख कर दो चल्दी से तयार हो जाओ मामा के घर जाना है क्यों क्यों वही हो ना जो शादी की समय लड़का देखने आया उसके सामने अलब यू बोल दिया है वो यहां काम करने वालों में तूम इतनी बाते क्यों कर रहे हो लड़का स्मार्ट दिख रहा है हाँ चाचा जी लड़का बहुत सुन्दर है, हाँ चाचा जी सुन्दर है You are right, जब आपने okay किया है मामा जी तो लड़का है स्मार्ट होगा ही लेकिन आपको कैसे पता लगा कि ये वाकई इतना स्मार्ट है लड़की देखने आया तो उसने आयला भी बोला उसमें मैं क्या कर सकता हूं अच्छा अगर कल सुबा मैं उसे प्रपोस कर दो तो मेरे शी शादी कर दोगे क्या ये तो कुछ जादा ही बोल रहा है following जानता हूं जाने तो यार इस पर इसे माफ कर देते हैं चिंदा मत करो अच्छा छोड़ो मामा जी चाचा जी आप इसे कुछ पूछने वाले थे ना पूछे ना क्यों भाई पूछना शुरू करूं आप चुप रही है हमेशा आप बात करेंगे क्या आज मैं बात करूंगी भाबी पहले आप पूछिए हूं आर्यू रेड़ी हूं सेलरी कितनी है कितना बचाते हो कुछ भी नहीं अरे तुम तो अकेले हो खर्च इतना ज्यादा क्यों क्या है कि इन दिनों आपकी बेटी शॉपिंग कुछ जादे कर रहे हैं अब इससे स्टार्ट कर दिया अच्छा ये बताओ इससे पहले कितनी लड़कियों से प्यार किया किसी से भी नहीं जी ये पहली लड़की है जी आँ तो शादी के बाद प्यार करोगे क्या अंउमान है आप जोप रहे है इसकी आदतों के बार में आमें जानना चाहिए तुम्हारी गलत आदत क्या है एक भी नहीं है कोई बात नहीं चोटी मोटी होगी ना वो बता दो दारू पीते हो अरे दे आज में शराप इना छोड़ते हैं क्या तुम चुपरो आज कल के जवान लड़के शराब बहुत पीते हैं भाई साब गलत आदत के साथ उधार भी हा कुछ भी कर लो यह नहीं छोड़ेंगे उची अवाज की तो भी नहीं छोड़ेंगे हम ज्यादा सोचो मत इन सब कोई उपाई नहीं है पता है तुम्हें मेरी बेटी राजकुमारी है मारानियों की तरह रहती है अच्छे से ख्याल रखना तुम उसका जरूर ख्याल रखे अगर ज्यादा हाई तो फिर मजाग में रूलाऊंगा अगर सीरिसली रोएगी तो फिर प्यार से समझाओंगा अगर फिर भी नहीं समझी तो कान की नीचे अच्छी तरह बजाओंगा अच्छी तरह कैसे मेरा मतलब है कि एक प्यारा सा थपड मारूगा और तब भी नहीं मानी तो उसी काल पर प्यार से एक पपी दोगा दूसरे शब्दों में मैं छोटे बच्चों के तरह ख्याल रखूँगा खेलाऊंगा हसाऊंगा रुलाऊंगा समझाऊंगा मैं आपकी बेटी को दुनिया की सारे खुशियां दूगा इतना खुश रखूँगा कि एक दिन ऐसा आएगा जब आपकी बेटी आप सब को भूल चाएगी और रही बाद आप सबके तो समवार से लेकर शुक्रवार के बीच अगर मेरे घर में कोई भी आया तो उसे पानी भी नहीं दूगा हम दोनों ही काम करते हैं ना तो आप लोग जब भी हमारे घर आएगे हमारे पास आपके लिए वक्त नहीं होगा और एक बात अगर हर शनिवार के सुभए आप लोग मेरे घर में नहीं आये तो मैं आपके घर आओंगा और चार बाते सुना के चाओंगा आप शनिवार को आएंगे और समवार को जाएंगे ताकि हम सब मिलकर साथ में एंजॉय कर सकें मामा जी ताश कहलते हो अपना कभी घमरा रहे हो मतलब पक्का पीते होगे हम साथ में ड्रिंक करेंगे और मस्ती करेंगे रात बर ताश कहलेंगे मौसा जी और बुआ जी, हम साथ में पक्वान बनाएंगे और रही बात तुम लोगों की तुम लोग मेरी बीवी के साथ गुलो मिलो, मुझे चलेगा बस मुझे अपनी गल्फरंग से मिलवा देना क्यों? ताकि मैं उस से गुल मिल सकूँ तुम लोग मेरे भाईजे से हो, तो बड़े भाईजे से ज़रा इज़त से पेशाना वरना थपड़ भी पड़ सको हो और तुम दोनों मेरी साली हो, मतलब आधिगरवाली हो मेरी हर इक चीज में तुमारा आधा हिस्सा हमेशा रहेगा अपनी बेहन के साथ इंजॉई करो, चीज है मामा जी, आपकी बेटियों के साथ मैं मजाग करूँगा, मस्ती करूँगा आप रोकना मत, चीज है और आखरी बात, आप सब मेरी फैमिली की तरह है श्रीमती जी, मेरा गलास उग गया है, कुछ पीने को दो चीजा जी, मामा जी, लड़ा है पास कर गाए बलो, नेज नहीं आ रहे है तो क्या करो, तुम्हें लोरी सुनाओ, तुम्हें बहलाओ, कानक निचे थापड़ चाहिए वह बात नहीं है, तो फिर क्या करो, आओग क्या क्या रहा के अगलाइव मेरी नीन गराब करने वाले तुम है नहीं कि तुम्हें नीन नहीं आ रही है तो तुम मेरी मिर्न क到 कराब करने वाल्य मेर्य मैद तुम मैंनेस नहीं जानते और आक पर रहे हो ट्रामा च्वीन तुम मैं नहीं तुम हो बाइबitched नहीं मैडम, इससे लिए पूछा, कौन सी है आपके पास, चौकोबार, बैनिला, बडरबर, जी मैडम, पैसे देदो, यह लो, तुम्हें क्या हो गया? मेडम को चौकोबार चाहिए थो तो डारेक्टली मांग लेना चाहिए था सर कौन सी है क्यों पूछा सर तुम्हारी एज क्या है फीस साल है सर साथ के हो जाओ तब भी नी समझोगे लड़कें ऐसी होती है क्या सर लड़कें किसी की समझ में आती मत सोचो लिप्स्टिक लगाई हो क्या है अरे नहीं है चलो आजाए क्या हुआ कोई देख लेगा यार क्या हुआ डर लग रहा है वो मुझे नहीं पता चलो यहां से कि मेरे सामने भोला बने की आर्टिंग मत करो ऑे आर ए से मट देखो मुझे गया चाहिये तुम्हें मुझे क्याच कशील ABS अची और कुछ नहीं और पी चाहिए तुम्मे देखनें क्या चाहिए क्या है तो फेर ऑक्सिचन का क्या मतलब क्या रहे दो दिन अच्छा से इंजॉई किया ना बात क्या है वो बोल वो कुरियर बॉक्सिस तुम्हारे पास यह ना उनमें से एक निकल कर जिसे मैं कहूंगा उसे दे कर आना पड़ेगा मैंने जाओगे मैंने जाओगे जाओगे क्योंकि अब मैं तुम्हें डराने वाला हूँ और तुम डरने वाले अच्छा है नहीं डरोगे अच्छा देखते हैं अब मैं city center mall में हूँ, बहुत बड़ा mall है, हाँ तो, मैंने एक long coat पहना है, जिसके दोनों तरफ जेव है, मेरे right pocket में क्या है जानते हूँ, छोटे बचे दीवाले में डिशुम डिशुम खेरते हैं न, उसे गन कहते हैं, वैसे भी मेरे आसपास बहुत सारे लोग है, मेरे right side म गोली चलातर लोगों को मारूंगा, तो किसी को पता चलेगा कि गोली में नहीं मारी है, वैसे आवाज तो अच्छी आएगी न, और मेरे गन से आवाज नहीं आएगी, उस पर silence से लगाया है, हेलो मैम, या तेल मी, डू यू फ्रीक्वेंटली विजिट दिस मॉंग, या, वाट इस दे बेंस तिंग यू लाइक आवाट इस मॉंग, अरी, एए, क्यों रे, इंग्लिश मुवीज में जैसे दिखाते हैं, वैसे मारूंगा, तो ही डरेगा, ऐसे मारूंगा, तो भी डरना पड़ेगा, अब तम कुरियर लेकर जाओगे, अब जाओगे, हम, ठीक है, हाई बेबी, हाई अंकल, यू आँ अंकल, से हाई टू अंकल, हाई अंकल, हे, वो बच्ची है, हाँ, मुझे बता है, तुम मेरा कहना मान जो, तेक, पासल लेकर जाएगा, या नहीं, लेकर जाओगा, उस बच्ची को कुछ बढ़ करना, यू सो लकी, ठीक, आदे घंटे में साइबर टाउर के पास खुड़िया लेकर जाओ, ठीक है, लेकर आता हूँ, एक मिनिट, अब क्या है, बेबी, गुद बाई, बाई, है, है, बोला ना जा रहा हूँ, तो फिर तुने उस बच्ची की जान क्यो ली, चल्ला मात, आदा घंटा, साइबर टावर, जल्दी पाउँच, मुझंध Art उससे रोकना पडेगा, उससे रोकना है, रोकना पडेगा, रोकना पडेगा क्यसी, क्यसी, क्यस्य, क्यस्य हुआ हैं यार… हालो मेरा काम कर दें 시간 हालव शायाए प्राव कमोन आपधधधधधधध यदbr अभी जलें हलो, साइबर टावर के पास हूँ गुड, तुम्हारे सामने एक फ्लाइओवर है हाँ है उसके नीचे एक सिगनल है ठीक, दो मिनिट में सारे सिगनल जैम हो जाएंगे बहुत सारे लोग हो गो उस ट्राफिक में बसे काज ओटोर्स ठीक, उसी टाइम पर वो बॉक्स उसके पास रख कर उसी ओन कर दो समझ गए ना? और मेरे अगले कॉल का वेट करो मुलिए भाप कर दो यसे का जाएंगे यिजिए विए प्रोड में आताओ तुमने जैसा वा तर प्रोड में वैसा कर दिया वेरी गुड रादी मैं तेरे ही कॉल का इंतसार कर रहा है बॉक्स रख दिया अरे पगले शॉपिंग मॉल के किसी भी शॉप में टीवी आन होगी न्यूस देख ले जौन का नगर बम ब्लास्ट के मुख के आरोपी का फोटो मेडिया को मिल गया है और ये रहा इसका फोटो इस शहर के किसी एक शॉपिंग मॉल में घूम रहा है ऐसी हमें जानकारी मेरी है पुलिस इसकी तलाश कर रही है क्यों भाई पोटो पसंद आई क्या अभी भी मारेगा जितनों को मार सेता है मार दे तेरी इस तो उनमें से कोई भी तुझे पहचान किया तो कुट्टी के तरह मारेंगे तुझे और पुलिस ने देख लिया तो फिर तेरा टिकेट कर जाएगा अब तेरे लिए सबसे सेफ जिगर कौन से यह पता है मेरा घार एड्रस तो पता ही होगा अब जल्दी से आजा कौन है वो उसे मेरा एड्रस कैसे मिला मेरे बार में पता कैसे जला उसे उसे रोपना है रोपना पड़ेगा रोपना पड़ेगा कैसी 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 क्लाइंट है एलियास 761 बॉस मेरा हर प्लान उसे पता कैसे जल जाता है उसे मेरी फोटो कैसे मिली इन में सेवन सिक्स वन कौन है नहीं बोलोगे नहीं बोलोगे ठीक है ठीक है तो अब बोलेगा डाल दो अंदर डाल वन दो अंदर svNeipat 성OTHER वोल तो बोल तोई बोल तोई यह hell यह hell यह hell यह hell यह hell कि अपने पोलो सुनो में वाट्सेप पर पोटो भेजी द्वार का नगर में बॉम ब्लास्टी सिली करवाया था यह फोटो सारे चैनल्स में जानी चाहिए ओके ट्राइट नाओ ओके लेकिन इससे यह इसे कैसे पकलेगा क्या कहा अपने टेली की रिपोर्ट उपर वाले को पहुचा देने चाहिए यही बोला क्लाइंट येट को पकड़ लिया चाहे तो इनके बारे में सब बता चाहे बाई न्यूस में जैसे बता है कि छे लोग थे लेकिन वो दो लोग थे आप पंकच के दोस्तों तो तेरे सारे दाट पूचाएंगे दिखेगा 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 ये लोग मुझे मारने के लिए रात के दस बचे आये थे दस बच चुके है कॉलनी में सबाराम से सो रहे ये उसी दिन की बात है जब मैंने रानी को आला भी बोला था मतलब दिसंबर सोला 10.30 को कॉल आया था और वो दस बचे आये थे वो लोग मेरे पास आये थे हमारे फाइट हुई मतलब कि उस 761 वाले का नंबर यही है अगर यह 761 वाले का नंबर है तो उसी दिन शाम को साथ बचे पप्पो की मौत होई थे और यह ख़बर न्यूस पर भी आये थे वेलकुम सर मेरा नाम रवी है मैपकी क्या हेल्प कर सकता हूं सर तुमारी सैलरी कितनी है सॉरी तुमारी सैलरी कितनी है 10,000 सर दस प्नेट में मैं तुमें डबल दूँगा मतलब 20,000 दूँगा बस मुझे तुमारी एक छोटी सी हेल्प चाहिए किसी भी तरह की help कर सकता हूं sir 7891230000 मुझे इस नंबर की पूरी टीटेल जा ram at gmail.com मेरे आइडिया है डेटा जल्दी बिज़े 3262-4480802 SDFC बैंक का एकाउंट है sir और कुछ sir डिसेंबर 16 का call डेटा देखते हैं डिसेंबर 16 साथ बच्च कर दो मिनिट पर call आया था अब पुकी न्यूज साथ बच्च आया थे साथ दो पर 761 का call आया था मतलब वो न्यूज देखने के बाद 761 को किसीने call किया होगा 761 को call करने वाले के डीटेल्स निकाल लो तो निकालता हूँ अलो चिक करो तुम्हेक और नंबर भेजाए उसके डीटेल्स मुझे चाहिए ओके अमीत पनवर हाउस नंबर 72 M.G.S. आजमगड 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 पहले आजमगड को आतंकवादियों का गड़ कहा जाता था मतलब कि कॉल करने वाला ही 761 का बास है चक्री के कहने के मताबिक तो अड्रस नहीं का है मतलब उसने पब्लिक टेलिफोन बूट से फोन किया था सुनिया भाई बोलिए डिसमबर 16 को रात के 7 बजे मुझे यहां से कोई कॉल आया था क्या आप बदा सकते हैं कि वो कौन था जिसने मुझे कॉल किया था नहीं याद नहीं थोड़ा याद करो ना भेया रोज हजारों लोग यहां फोन करने आते हैं कैसे याद रखेंगे भाई अब इसका अड्रस कैसे ढूनों यार पहले आतमकर को आतमबादियों का गड़ गहा जाता था अपने देली की रिपोर्ट उपर वाले को पहुचा दोने चाहिए इसने भी लोग दुड़े हैं वो सब आजब बढ़े हैं क्लाइन एक को पकड़ लिया जाए तो इनके बारे में सब पता चुझा डिसेंबर 16 को शाम के 7 बचकर 2 मिनट पर फोन आया था 7 बचे टीवी पर निउस आया था 7 बचकर 2 मिनट पर उसका कॉल आया था पीच में 2 मिनट का घैब था अगर इनसान एक मिनट में 40 कदम चल सकता है तो फिर 2 मिनट में 80 कदम चलेगा मतलब कि इस दुकान से 80 कदम की दूरी पर वो यहीं आसपास ही कहीं होना चाहिए भाया सिधा जाएंगे तो कहा निकलते हैं? म्योनिस पर्टी लेफ्ट में जाएंगे तो? बाजार राइट में? बंदिर है आप कहा रहते हैं? वहीं पर रहता हुगा कब से? बच्पन से आप मेरी मदद करेंगे? आपकोर्स वाय नाट 76, 77, 78, 79, 80 यहां तक तो अस्य हुआ मतलब इस तरफ या उस तरफ वो कहीं आसपास से रहता होगा भाया यह यह घर किसका है? रावत भाय क्या करते हम? गौर्मेंट एंपॉय इस घर में? अगरवाल साहब और वो क्या करते है? कौन बिजनस और उस घर में? रदुमन साहब ट्रवल बिजनस है उनका यह घर किसका है? यह शोयप साहब का घर है मालिक लोग बाहर रहते हैं दुबाई में यहां कुछ काम वाले रहते हैं सुना है वो बहुत पढ़े लिखे हैं और गोल्ड मेडलिस्ट भी हैं पता नहीं इस घर में क्यों काम कर रहे हैं गोल्ड मेडलिस्ट होकर भी इस घर में काम करते हैं यह बात कुछ हजम नहीं हो रहे हैं कुछ तो कर बढ़ है हलो 1985 डेली यूनिवर्सिटी ब्रांच गोल्ड मेडलिस्ट वैसे तो गोल्ड मेडलिस्ट कभी किसी की अंडर काम करना पसंद नहीं करते हैं लेकिन तुम इस घर में नौकर का काम कर रहे हो यहां के ओनर्स दुबई में रहते हैं मतलब कि यह तुम्हार तेरा अभाल काम नहीं चल बता तेरा अली काम क्या है हुआ हुआ है अर्ड़ प्रहुटते उडलेज़ चाह अनला सभाउَّ नमा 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 म Märुट सोतों हम डम इधذ को आटोंञ机 कि यह यह ट्रांस्मीटर में तरे लिए स्पेशली मंगवाया है और अब से तरे चम्चे का हर एक अक्षन हर मुझमेंट उसके पुरे दिन की रूटीन तू सब मुझे बताएगा नहीं बताऊंगा उसका नेक्स्ट प्लान के है नहीं मालूम करता हो करता हूँ सब लोगों को पिक्डिक लेի जाएंगी और तोफा भी भी बेज्जेंगे हैं दिलिवरी प्लास। ठीक है मतलब क्या है । मतलब क्या है दर पढूंठ को क्रक्स धिलेवरी करने के बास को completing के ज Commissioner के मताबिक पहीं परखने के लिएगा और बॉक्सेस चेंज करवा दो कहां रहता है वह गोल कोंडा कोटे के पास बरकत किल्ला के पास वाले घर में वह फिलाल वहीं रह रहा है कि अधियों चैलेंज देकर मुझे अपने घर लेकर आया है एक बार अपनी शकल तो दिखाओ पूरी तरह कौन है तू और मेरे बारे में कैसे पता लगाया कैसे पता लगाया ये तो नहीं बताओंगा पर कौन हूँ ये बताओंगा मेरे डाड आनंद राओ एक दिन हॉस्पिटल के वरामदा में खड़े होकर सोच रहे थे डॉक्टर्स ने कहा मुबारक आपको बच्ची हुई है वो बहुत खुश हुए ये सोच करके उनके घर में महालक्ष्मी आई है इसका पालन पोशन कैसे करूँगा कितने प्यार से सम्हालूँगा कितनी अच्छी तरह इसकी शादी करूँगा और इन सब को करने के लिए कैसे अपनी कमाई बढ़ाऊंगा जिन्दगी की छोटी से छोटी खुशियों में भी बड़ी खुशी ढोने वाले ऐसे मध्यमवर की पिता का वारिस हुम है मेरी मा मंदा किनी हर रोज सूरज उगने से पहले ही उट जाती थी और रात में सबसे आखर में सोती थी सुबह उठने से लेकर रात के सोने तक हमारे घर, बच्चे, खाना, खेल, बच्चों की खुशी में ही अपने खुशी देखती मेरी मा, जिन्दगी मेंनोंने कभी कुछ और नहीं चाहा, कुछ और नहीं मांगा, एक ऐसी मध्यम वरगिये मा का बेटा हो मैं, उसका लाट कीरती, वरामदे में एक छोटा सा बच्चा उसे मामा कहके रोता था, वो कहती बेटा मा काम कर रहे है न, और जब भी वो रोता था वो प्यार से उसे सम्हान लेती थी, वो गाती थी, उसे सुलाती थी, उसने सपने देखे थे, अपने बेटे को बढ़ा करेगी, हम दोनों तिरी वजहसे मेरे जिन्दगी में अब कुछ नहीं रह गया, तिरी वजहसे मैं जिन्दगी में तीन बातें भोल चुका हूँ, मा भूक लगए खाना दे, पापा पैसे नहीं है पैसे दो, दीदी ये मेरा है मुझे दे दो, ऐसे क्या देख रहा है, इन सब चीजों की किमत त क्या पता तेरी तो बहुत बोल रहा है तू गन में साउंड होती है बाहर पुलिस घुम रही है क्या है दलवार है क्यों लाइफ में पहली बार में किसी को जी भर के मारना चाहता हूं बरदाश्ट नहीं कर पाएगा इसलिए से अपने पास रख क्या है । कर दो खड़त रर दो शर दो जो जो कर दो सब कर दो कि दो खरीना प्रश्स भारे नहीं क्वारव से भारे नहीं कि जो से प्रोप पिसले कि अ अ बरीन हमा जए उया है । है दौहेजे हैं यह रही तेरी तल्वार तुही रख उट सालें और अगेव में पर मुझे और अगे बिस दो मिन अच पिर यह तलवार तेरे काम आएगे अट, ह।ुल बढ़ की रजी वांस अखुल अट ए अ प्सटए, पुल व्योँ वांस वांस बढ़ ス qualidade हुांस ये उख हुआ अज़ अ़्याओ। मुझे ये बता तुम्हे मेरे बारे में पता कैसे लगा नहीं बताओंगा तू इसी सवाल के साथ मरेगा दार का नगर में जिन अपराजियों ने बाम रखा था वो यहीं है ऐसी हमें सूच्रा मिली है पुलिस भी यहां पर तैना आता है पर्दा फास करने के वीडिया नहीं पता हम लोग बहुत दिनों से अच्छा काम किया है हम उन्हें जिन्दा नहीं चोड़ेंगे लोगों में काफी रोश है उन लोग का पता जल्द ही चल जाएगा क्या चाह दिखता है वो कहां रहता है अभी तक मालूम नहीं आता है चरत्वय मुख साही राम नमो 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 साही राम सुरगण सुमगुन साही राम जह जो रे मन साही राम जपुरे मन बस साही राम जग के ताता हो तु मेरे प्यारे साही राम जै हो जै जै हो जै जै हो स्वामी किरपालू दयालू करना के तुम सागर खर्शन दिखा के साई अपने शरन में लो ओ मेरे साई धर्शन तुम मुझ को दो फर दो मेरी छोली थुम अपनी हाथों से साई जै हो जै हो जै हो स्वामी जै हो जै हो स्वामी पाप पुन्य जगत के दो रंग डरने ही होता है साई जब हो संग मन में तुम होते हो बर्पल साई उन गाने करता हूं अंतर याबी ये शृष्चती के तुम हो साई दुष्टों को दे दंड मेरे साई ये शिष्टी के तुम हो साई, दुष्टों को दे धंड मेरे साई जय हो जय हो जय हो स्वामी ये जय हो जय हो साई